आपका दिल खुश हो जाएगा। और आप यहाँ प्रभु जी विराजमान हैं।
छत्तीसगढ़ के प्राचीन मंदिरों में से एक भोरमदेव मन्दिर के गर्भगृह दर्शन के साथ साथ आज आपको मंदिर से रिलेटेड और भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है, तो बिना स्किप किए पूरा वीडियो देखिएगा। और हाँ, अगर मंदिर तक पहुंचने के रास्ते से रिलेटेड आपको कुछ भी जानकारी चाहिए तो ऊपर आई बटन में क्लिक करके आप हमारा मंदिर से रिलेटेड प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं, जिसमें आपको सारे इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगे। आप सभी को मेरा नमस्कार और छत्तीसगढ़ के सब संगवारी मन ला जय जोहार, जय Chhattisgarh. Welcome to my YouTube channel tour ke shaukeen और मेरा नाम है नवीन। बिना देर के स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स आज का हमारा यह वीडियो।
कितना पैसा है? तीस रुपया। बाकी मंदिर सब वहीं वहीं पे ही है ना?
हाँ, यहीं पे ही है।
पैदल।
तो इधर से अपन आए हैं और यहाँ पे लगा हुआ है मार्केट और यहाँ पे सामने है गार्डन। यहाँ पे आसपास क्या क्या है और घूमने का?
छेरकी महल है, मड़वा महल है, सरोदा डैम है और ये अपना चिल्फी घाटी है।
और
बंजारी चले जाओ, बंजारी सात किलोमीटर में रानी वहीं से फिर रानी जहरा वाटरफॉल।
सात किलोमीटर। ठीक है।
हम लोग गार्डन के सामने से ही प्रसाद लिए, वहीं गाड़ी खड़े किए और गार्डन से ही एंट्री लेकर पैदल मंदिर की तरफ चल निकले।
सामने से देखिए, इधर साइड से एंट्री करना है और आपको दिखाता हूँ ये बहुत ही ज़बरदस्त गेट। वाह,
मैकल पर्वत श्रेणी से घिरे होने के कारण मंदिर और उसके आसपास का एरिया पूरी तरह हरियाली से ढका हुआ है।
ये है सामने नटराज जी की मूर्ति। जब नाइट में फव्वारा चलता होगा, जब पानी रहता होगा यहाँ, तो और मस्त दिखता होगा यहाँ का दृश्य।
इस गार्डन की लोकेशन को देख के ऐसा लगता है मानो यह किसी म्यूजिक एल्बम की शूटिंग का इंतजार कर रही हो।
यहाँ से फ़ोटो शूट करने के बाद आप जैसे ही यहाँ आते हैं तो आपको दिखता है ये बहुत ही सुंदर नज़ारा। भाई लोग यहाँ फ़ोटो खींच रहे हैं। इधर से आने के बाद अपने को जाना है ये सीढ़ी से ऊपर। चलिए आपको बताता हूँ ऊपर चढ़ के कितनी सीढ़ियाँ हैं। ये लॉक है, एम से घूम के जाना है क्या? एम एल ए
है ना।
तो गाइज ऊपर अपन चढ़ चुके हैं और सीढ़ियाँ हैं लगभग साठ के बासठ। मेन गेट वहाँ से बंद था और मेन गेट से एंट्री ना लेके अपने को साइड के दरवाजे से आना पड़ा। तो ये है यहाँ के तालाब का नज़ारा और इस नज़ारे के साथ आप बोटिंग भी कर सकते हैं। चलते हैं सीधे मंदिर की तरफ। अब ये सब गाड़ी किधर से आया है? तो यहाँ पे भी गाड़ी खड़ा है, अपन गाड़ी नीचे ही लगा दिया, अब अपने को आइडिया नहीं था, तो आप लोग ध्यान रखिएगा, इस यहाँ तक गाड़ी ला सकते हैं। तो बस यहाँ से अपन आए हैं और यहीं पे मेन गेट है अंदर एंट्री का। तो ये है मेन गेट। मेन गेट से घुसते ही साथ इस तरीके का है नज़ारा। एंट्री गेट के दोनों तरफ बने हुए हैं शिवलिंग और पुरानी मूर्तियाँ, इस तरफ भी है और इस तरफ भी। और चलते हैं अब आगे मंदिर की तरफ। यह श्री काल भैरव बाबा जी का मंदिर। मंदिर अंदर से देखते हैं।
काल भैरव मंदिर।
जय काल भैरव जी। कोई भी आपको ज़रूरत पड़ता है तो यहाँ लेफ्ट साइड में कार्यालय बना हुआ है, पुलिस सहायता केंद्र भी है जहाँ बैठे हुए हैं हमारे सहायता कर्मी। तो आप यहाँ कुछ भी ज़रूरत पड़ता है तो यहाँ सहायता ले सकते हैं। बहुत ही सुंदर दृश्य। मूर्तियों के ऊपर चावल बंधन न डाले, मुस्कुराइए, आप कैमरे में हैं। यहाँ नंदी महाराज जी बैठे हैं और यहाँ से होती है एंट्री मंदिर की। चलिए आपको मंदिर के अंदर ले जाते हैं और दिखाता हूँ कैसे कैसे बना है, कैसे कैसे कलाकृति है। जय हो प्रभु।
छत्तीसगढ़ का खजुराहो कहे जाने वाले भगवान शिव को समर्पित भोरमदेव मंदिर का इतिहास लगभग एक हजार वर्ष पुराना ग्यारहवीं शताब्दी का है। मंदिर का निर्माण नागवंशी राजा गोपाल देव ने करवाया था। भोरमदेव भगवान शिव जी का ही एक नाम है और ऐसा भी कहा जाता है कि गोंड राजाओं के देवता भोरमदेव थे और वे भगवान शिव के उपासक थे, जिस कारण मंदिर का नाम भोरमदेव पड़ा।
यह मंदिर मध्य भारत में विस्तृत मंदिर स्थापत्य कला की नागर शैली के सुंदर उदाहरणों में से एक है। तो अब हम चलते हैं मंदिर के अर्ध मंडप से मंडप की ओर। मंडप है साठ फीट लंबा और चालीस फीट चौड़ा। मंदिर में प्रवेश के तीन मुख्य द्वार हैं जो सीधे मंडप से जुड़े हैं। जिस तरफ से हम आए वह पूर्व का द्वार है, इस तरफ है दक्षिण का द्वार और इस तरफ है गर्भगृह और इस तरफ है उत्तर का द्वार। मंडप के सपोर्ट के लिए यूज किया गया है स्तंभों का, जिनमें से चार स्तंभ बीच में लगे हैं और बारह स्तंभ लगे हैं किनारों पर। मंदिर का निर्माण कौन करवाया है, इनमें लोगों की अलग अलग मत है। पर योगी की इस बैठी हुई मूर्ति में इस मूर्ति का निर्माण काल कलचुरी संवत आठ सौ चालीस अंकित है। मतलब कि यह मूर्ति ग्यारहवीं शताब्दी के राजा गोपाल देव के कार्यकाल की है, जिससे यह संभावना और बढ़ जाती है कि इस मंदिर का निर्माण राजा गोपाल देव ने करवाया होगा।
जय हो प्रभु जी, जय हो,
गर्भगृह में शिवलिंग के साथ अन्य मूर्तियां भी हैं, जिनमें पांच मुख वाले नाग, गणेश जी, उपासना करते स्त्री पुरुष व ध्यान में बैठे योगी की मूर्तियां शामिल हैं।
जय हो प्रभु। अब मैं आप लोगों को दिखाता हूँ लेफ्ट साइड का द्वार। अपन घुसे थे उस तरफ से अंदर, अब ये है लेफ्ट साइड का द्वार और लेफ्ट साइड के द्वार के बगल में ही है हनुमान जी का मंदिर। तो लेफ्ट साइड के द्वार से कुछ इस तरीके का व्यू है।
बाहर की तरफ से देखने पर पता चलता है कि मंदिर पाँच फुट के आसपास के चबूतरे के ऊपर बना हुआ है और नहीं है वह कलश जो रहता है मंदिर के शिखर के ऊपर।
तो मैं आप लोगों को लेके चलता हूँ बैक साइड।
मंदिर के बाहरी दीवारों पर बनी हुई हैं शिव जी, गणेश जी, विष्णु जी, लक्ष्मी जी, सरस्वती जी के साथ साथ अन्य कई खूबसूरत मूर्तियां।
इस तरफ से अपन आए थे एंट्री और सीधे चले गए थे, और ये है हमारे राइट साइड का द्वार। राइट साइड के द्वार के ही पास मुझे एक मंदिर दिख रहा है, चलिए देखते हैं कौन सा मंदिर है। यहाँ की नक्काशी भी बहुत ही सुंदर है, देखने तो आप लोग ज़रूर आए। जय हो प्रभु। ये वाला कौन सा मंदिर है भैया?
ये बूढ़ा महादेव है, पुराना है, आठवीं शताब्दी के, ग्यारहवीं शताब्दी के। हाँ, ये पुराना है, उसके बाद वो बना है।
अच्छा अच्छा, मंदिर के सेवक हैं जो बता रहे हैं कि आठवीं शताब्दी का शिवलिंग है जो कि बूढ़ा महादेव जी के नाम से जाना जाता है। आपका नाम क्या है? आपका नाम भी शिव जी है।
छत्तीसगढ़ के होते हुए भी अगर अब तक यह सुंदर और ऐतिहासिक मंदिर आप नहीं देखे हैं तो एक बार सपरिवार यहाँ जरूर आएं।
देखे एको बार ना चल दो।
मैं तीस साल पहले देखा था।
हाँ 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 चल दो मड़वा महाले ये दे आधा किलोमीटर।
कितना दूर है?
फिर भाई बहन नहीं जावा है, मामा भाजी नहीं जाए।
एक साथ नहीं जाएंगे, अलग अलग जा सकते हैं।
हाँ अलग अलग जा सकते।
तो दोस्तों देख लिया सुन लिया आप लोगों ने कि भाई बहन नहीं जा सकते और मामा भांची नहीं जा सकते, तो अलग अलग जा सकते हैं।
अगर आपको मंदिर से रिलेटेड और भी कुछ जानकारी चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में हमारे वेबसाइट का लिंक है, आप वहां से जाके चेक कर सकते हैं, या फिर आप मुझे डायरेक्ट इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हैं, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो आज का वीडियो हम करते हैं यहीं पर एंड। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को LIKE और चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को ALL में सेट करना मत भूलिएगा, ताकि इसी प्रकार के हमारे नए वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अच्छे कर्म करते रहिए, चाहे लाइफ में जितने भी प्रॉब्लम्स आए हमेशा खुश रहिए, मस्त रहिए, क्योंकि यही है जिंदगी। Bye bye.
क्या चीज़ है बोले?
इसका माला बनाते हैं, ये निकाल करके अलग से, ये
वो
हाँ,
निकाल करके अलग से बनाते हैं।
बीजा को निकाल के माला बनाते हैं।
हाँ, जो कच्चा होता है ना उसे खाते हैं, और ये सूख गया है पूरा ये
अच्छा, तो क्या बोलते हैं इसको नाम?
खोखमा।
खोखमा।
हम्म।